यूँ तो आपने कई प्रतिमाएं देखी होंगी, इस वक्त मैं जिस जगे पर मौजूद हूँ, वहाँ हनुवान जी का एक दिव्य रूप दिखा रहा हूँ, यह उनकी पूँछ है, बस इससे अंदादा लगाई है, और उसके बाद में भव्य और विशाल काय प्रतिमा, व अब भी काम चल रहा है, और यह है इंदौर का फित्र परवत, तो इंदौर शहर में इस तरह का कोई परवत बना हुआ है, यह जानकर आपको जरूर थोड़ा सा अश्चर होगा, लेकिन यह अब धर्मिक और अध्यात्मिक लिहासे खास तर पर हनुमान भक्तों के लिए एक बहुत बढ़ियां तीर सिस्तल बनता जा रहा है, यह कली मुझे पता लगा कि अश्च धातू की पतिमा है, और 108 फीट इसकी उचाई है, बहुत ही भव्य है, इसके समक्ष खड़े होकर तो एक दम दिव्य दर्शन वजरंग बली के मिल रहे हैं, और जैपूर में इसके अल इसके समक्षण का काम जा रही है, फिर भी बड़ी तादाद में शद्धालू यहां पर आ रहा है, यह विशाल काई गदा हनुमान जी की और यह हनुमान जी का दिव्य सरूथ, तो इंदौर शहर में यह उसको देखने लाए कई चीज़े हैं, लेकिन आपका जब भी आना ह पर ही यह रास्ता मिलेगा, और इंदौर अब तो यूँ घना एक शहर हो गया है, लेकिन यह इलाका अब भी आपको दूर दूर तक अरियाली जैसी दिखाई देगी, और वाह, सच मुझाच बड़ा ही दिव्य आनन्द इस स्वरूप को देखकर मिल रहा है, ओम हनुमान ज जनी सुनो वायू पुत्रो महावला, रामिष्ठ फालगुण सखा पिंगाक्षो अमित विक्रमा, उददी क्रमन शैव सीता शोक विनाश्नह, लक्ष्वन फ्राण दाताचा दश्गीवस्य दरपह, द्वाद शैतानी नामानी कपिंद्रस्य महात्मन, स्वाप काले पठे नित्यम, यात्रा काले विशेशता, तस्समत्यूब है मुलास्ती, सर्वत्र विजय गवी, जैश्गीराण